हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। क्या शेख़ हसीना जो प्राइम मिनिस्टर थी Bangladesh की, अभी वह इंडिया में है, क्या इंडिया उन्हें Bangladesh भेज सकता है यानी प्रत्यार्पित कर सकता है? क्या है इंडिया के पास ऑप्शन, है ना? चूंकि यह अगस्त में यानी 5 अगस्त को वहां से रिजाइन दे के Bangladesh से या भारत आ गई। पहले इनका प्लान था कि यूके जाने का, लेकिन वहां नहीं जा पाई। वहाँ इंडिया में अभी सेफ जगह पे है sheikh hasina। और इसके लिए मैं इंटरनेशनल प्लेलिस्ट देखेंगे, उसमें मैं 3 जगह डिस्कस किया हूँ जब यह वहाँ से छोड़ के आई थी कि क्यों छोड़ के आई थी, क्योंकि वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा था, वह क्यों प्रोटेस्ट हो रहा था, उसका कारण क्या था, सारी चीज मैं डिस्कस किया हूँ। इसके अलावा जब वहां से आई तो इंडिया पर क्या मायने रखता है, इसके अलावा उनके अनुसार एक आइलैंड है जो अमेरिका मांग रहा था, वो आइलैंड नहीं दे पाई, इसलिए अमेरिका के इसके पीछे है इनके वहां से भागने का, ये भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। लेकिन यहाँ पे क्या इंडिया जो है, इंडिया पे जो अभी अभी वहां पे इंटरिम सरकार है, अंतरिम सरकार है, क्या इंडिया इनको प्रत्यारोपित कर सकता है यानी वहां पे भेज सकता है? क्लियर। अब इसी को हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया और Bangladesh में किस तरह का extradition treaty है, उस ट्रीटी में क्या-क्या ऑप्शन है, क्या इंडिया को भेजना पड़ेगा या नहीं भेजना पड़ेगा, ये सारे चीज अभी हम समझने का प्रयास करते हैं। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले न्यूज से। Former Bangladesh PM prime minister Sheikh Hasina, चूंकि अभी तो है नहीं, रिजाइन करके आ गई वहां, उन पे वहां से आने के बाद वहां पे मल्टीपल क्रिमिनल केसेस दर्ज हो रहे हैं उनके Bangladesh, उनके घर पे। और ऐसा लग रहा है कि जो इंडिया का ईस्टर्न नेबर है उनको एक्स्ट्राडिट इंडिया को करना पड़ेगा, यानी इंडिया को भेजना पड़ेगा बांग्ला sheikh hasina को Bangladesh में, कि उन पे कार्रवाई हो, केस चले, है ना। ऐसा डी फैक्टो जो फॉरेन मिनिस्टर है और वहां के तौहीद हुसैन, उन्होंने ऐसा बोला है कि Bangladesh हसीना के ऑस्टर के बाद, वहां से आने के बाद number of cases had been filed against him, बहुत सारे केसेस, क्रिमिनल केसेस फाइल्ड हुए हैं। तो Bangladesh में need her to return to Bangladesh, Bangladesh में रिटर्न Bangladesh बोल सकता है कि उनको यहाँ पे भेजा जाए उन पे केस चलने के लिए। क्लियर। अब extradition treaty क्या होता है, देखिए <laughs> प्रत्यर्पण संधि इसको बोलते हैं। किसी भी दो कंट्री के बीच में एक संधि होता है कि मान लीजिए कि यहां से कोई आदमी अगर यहां चला जाए और यहां पे उन पे कोई चार्ज है किसी तरह का है, तो इस संधि के तहत वह कंट्री उसको यहां पे भेज सकता है या यह कंट्री उनको यहां पे भेज सकता है। That is called प्रत्यर्पण संधि, extradition treaty बोलते हैं इसको, है ना। अब यहाँ पे आ जाता है रोल की क्या इंडिया और Bangladesh के पास कोई extradition treaty है, प्रत्यर्पण संधि है? अगर है, अगर संधि है तो उस संधि के तहत Bangladesh की पीएम sheikh hasina को भेजना पड़ेगा। क्या ऑप्शन है, ये सारी चीज अभी हम समझने का प्रयास करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्या do India and Bangladesh have an extradition treaty? क्या दोनों के बीच में प्रत्यर्पण संधि है? ऐसा है, दोनों के बीच में है। और यह संधि extradition treaty साइंड हुआ दोनों कंट्री के बीच में, India and Bangladesh इन 2013, 2013 में। हालांकि उसको अमेंड किया जा चुका है 2016 में। क्लियर। अब उस समय 2013 में क्या स्थिति था? उस समय स्थिति था कि नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे इंसर्जेंट हो गए थे, आतंकवादी समूह थे, मिलिटेंट ग्रुप बने थे जो अपने आप को अलग करना चाहते थे और वो जाके Bangladesh में छुप जाते थे। ठीक इसके विपरीत Bangladesh में भी उस समय एक ऐसा था कि वहां पर भी इस तरह का ग्रुप जमातुल मुजाहिदीन Bangladesh जेएमबी वहां पे थे, जो वहां के जो भगोड़े थे वहां क्राइम करके और ये वेस्ट बंगाल और असम में छिप जाते थे। तो दोनों देश की जरूरत था, इसलिए दोनों देश ने उन्नीस सौ दो, सॉरी, 2013 में इन्होंने extradition treaty साइन किया। और इस ट्रीटी साइन करने के बाद, बाद बहुत सारे भगोड़े जो थे यहाँ से, जैसे उल्फा के एक थे, नाम मैं भूल रहा हूं, Bangladesh में छिपे हुए थे, Bangladesh ने इनको सौंप दिया। इसी तरह इनका भी कुछ इंडिया में छिपे हुए थे तो इंडिया ने भी उसको सौंप दिया कि हाँ भाई लो आपका है, आप अपना केस चलाओ, जो भी करना है करो इन पे। तो यह होता है extradition treaty. क्लियर। तो इंडिया और Bangladesh के बाद ऑलरेडी एग्जिस्टिंग extradition treaty है, यानी प्रत्यर्पण संधि है, जिसे अमेंड 2016 में अगेन किया गया है। क्लियर। चलिए अब हम आते हैं कि यह ट्रीटी क्या कहता है, what does the treaty से, यह ट्रीटी क्या कहता है। देखिए ट्रीटी के अनुसार इंडिया और Bangladesh में कोई इंडिविजुअल को एक्स्ट्राडिट किया जा सकता है, यानी उनको भेजा जा सकता है जिन पे किसी तरह का कोई केस हो, किसी तरह का उसमें दोषी पाए गए हो, या कोई ऐसा ऑफेंस किए हो जिसमें extraditable offence हो, यानी प्रत्यर्पण करने वाला ऑफेंस हो, तो कोर्ट के रिक्वेस्ट पे उनको भेजा जा सकता है। अब यह जो प्रत्यर्पण या उनको भेजने के लिए जो उपयुक्त extraditable offence है, उसमें बताया गया है कि वो ऐसा ऑफेंस देश में किया गया हो जो उस देश के कानून के अनुसार कम से कम मिनिमम पनिशमेंट एक साल का हो, इम्प्री यानी जेल में एक साल ऐसा क्राइम किया हो, और इसमें फाइनेंशियल ऑफेंस भी है, यानी पैसे कौड़ी का कुछ इधर उधर किया गया हो, है ना।
क्लियर। और यह जो ऑफेंस है, offence to be extraditable must be dual criminality must apply. अब यहां पे समझिए, दोहरी क्रिमिनलिटी होनी चाहिए, या मींस क्या होगा कि मान लीजिए कि कोई एक कंट्री, मान लीजिए इंडिया है और ये Bangladesh है, दोनों के बीच में प्रत्यर्पण संधि है, यानी एक्स्ट्राडि-, extradition treaty है। अब अगर कोई क्राइम मान लीजिए sheikh hasina यहाँ पे की है, अगर उस क्राइम यहाँ पे भी उसका पनिशमेंट है, यानी उसको भी यहाँ पे भी पनिशमेंट माना जाता है, तब यह रिटर्न करेगा। सेम अप्लाई होता है Bangladesh में, that is called dual criminality, है ना, माने दोहरी अपराध इसको बोल सकते हैं हिंदी में। तो अगर ऐसा है, अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा क्राइम है वहां पे की है और यहाँ पे उस क्राइम को, यहाँ पे उस एक्ट को भी क्राइम माना जाता है, तब इनको भेजना पड़ेगा। आया बात समझ में? यह ट्रीटी कहता है, यह जो संधि है प्रत्यर्पण संधि, उसमें के अनुसार है। क्लियर। अब हम आते हैं कि कुछ एक्सेप्शन है, यानी या sheikh hasina के स्पेसिफिक है कि इनके लिए कुछ एक्सेप्शन है, क्योंकि वहां पे पीएम रह चुकी है, काफी दिन तक पीएम रह चुके हैं, इनके फादर जो है Bangladesh के निर्माण में बहुत बड़ा योगदान है उनका, है ना, और इसके अलावा इंडिया के साथ बहुत अच्छा इनका रिलेशन रहा है ना। यस, एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है? कोई extradition से रिफ्यूज किया जा सकता है, यानी इंडिया रिफ्यूज कर सकता है अगर वह ऑफेंस, वह अपराध जो है extradition वाला, वहां के अपराध जो है वह political nature का, उन्हें राजनीतिक प्रवृत्ति का, लेकिन यह राजनीतिक प्रवृत्ति का ऑफेंस बहुत कम है इस संधि में। इसके अलावे जो, अ, ऐसा ऑफेंस जो राजनीतिक नेचर का नहीं है उसका लिस्ट बड़ा है, जैसे मर्डर हो गया, manslaughter, culpable homicide, homicide, assault हो गया, एक्सप्लोजन हो गया, बम वगैरह, है ना, एक्सप्लोसिव सब्सटेंस या कोई वीपन हो गया, है ना, जो कि पर्सन कोई, अ, किसी के लाइफ को इंडेंजर्ड करने के लिए रखा हो, इंसाइटमेंट ऑफ मर्डर, मर्डर के लिए उकसाने वाला, और इस तरह का कोई ऑफेंस जो आतंकवाद से संबंधित है, टेररिज्म से संबंधित है, अगर इस सब में है तो इसमें क्या होगा, प्रत्यर्पण करना पड़ेगा। और संजोग से उनपे जो, अ, केस वगैरह वहां पे, अ, एफआईआर वगैरह हो रहे हैं, वह मर्डर का ज्यादातर है, मर्डर का ज्यादातर। क्लियर। अब हम आते हैं कि क्या India can Hasina be extradited to by Bangladesh, क्या प्रत्यार्पित यानी भेजा जा सकता है, एक्स्ट्राडिटेड डिटेड बाय Bangladesh. देखिए, हसीना एक बहुत, sheikh hasina political player है और वह पॉलिटिकल एसाइलम की चाह कर सकती है, कोशिश कर सकती है। और दूसरी बात कि जो भी वहां पे ऑफेंस, वहां पे मीन्स Bangladesh में बुक्ड हुआ है, जो उन ऑफेंस हुआ है वह जो है पॉलिटिकल क्राइम नहीं है, Exclude from the definition of political crime in the treaty, exclude है। अब यहाँ पे जैसे वहां पे मर्डर है, जब बता चुके हैं, इनफोर्स डिसअपियरेंस है, किसी को गायब कर देना, टॉर्चर है, इस सब पे वहां पे आपराधिक मामले उनमें दर्ज हो रहा है। क्लियर। और यहाँ पे एक और थोड़ा सा कमजोरी इस ट्रीटी में आ गया कि 2016 में अमेंडमेंट करने के बाद उसमें जोड़ दिया गया क्या आर्टिकल टेन थ्री कि अगर कोई कंट्री रिक्वेस्ट करे कि हमको वह आदमी चाहिए, क्लियर, यानी तो यह कंट्री सबूत उससे मांग सकता है कि भैया इसका आप मुझे सबूत दीजिए कि यह आदमी यह क्राइम वहां किया है। यह क्लॉज को हटा दिया गया, मींस यह प्रोविजन को ही हटा दिया गया। मींस व्हाट, केवल अरेस्ट वारंट वहां पे अगर इशू हो गया किसी कंट्री में कोर्ट द्वारा, कॉम्पिटेंट कोर्ट द्वारा, है ना, तब यहां पे extradition करना पड़ेगा। आए बात समझ में? 2016 अमेंडमेंट जो शुरू में हम बताए 13 में बना 2000, उसमें क्या किया गया था, पहले होता था जैसे आप sheikh hasina का केस लेते हैं, अगर Bangladesh बोलता कि sheikh hasina को भेजिए उन पे केस चल रहा, उन पे केस चलाना, तो इंडिया बोल सकता था कि भैया एविडेंस दो, एविडेंस दो तब भेजेंगे। अब ऐसा नहीं बोल सकता क्योंकि 2016 में हमने इसको खत्म कर दिया है। क्लियर। इसके अलावे sheikh hasina को अभी नहीं भेजा जा सकता इसलिए क्योंकि अभी यह इंटरिम गवर्नमेंट है। क्या है यह? इंटरिम गवर्नमेंट है, तो एक फुल फ्लेज गवर्नमेंट आने दीजिए, उसके बाद में इंडिया का रिलेशन उस गवर्नमेंट के साथ कैसा होता है ये सारी चीज रोल प्ले करेगा sheikh hasina को वहां भेजना है या नहीं भेजना है। अभी हम केवल यही देखें कि ट्रीटी में क्या कहता है, ट्रीटी है कि नहीं है, ये सारी चीज देखें अभी तक के हिसाब से कि अगर किसी तरह का कुछ आपराधिक मामले वहां पे चल रहे हैं और उस कंट्री जो, अ, फुल फ्लेज गवर्नमेंट आएंगे उनके साथ अगर रिलेशन अच्छा है तो इंडिया में भी भेज सकता है। Clear. So this is all about the news. इसका पीडीएफ हमारा टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा और उसको भी ज्वाइन कर लेंगे। अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो, कुछ सीखे हैं आपसे, तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे और किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप जरूर कमेंट करेंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.